जय हिंद प्यारे दोस्तों। गाइस आज की वीडियो में हम ये जो आपको Lights दिखा रहे हैं ये वही Lights है जो हम आजकल बहुत ज़्यादा अपनी गाड़ियों को डेकोरेशन करने के लिए यूज़ करते हैं। इस टाइप के कलरफुल Lights आपको बहुत सारे मिल जाते हैं मार्केट के अंदर, लेकिन इनके बारे में आपको फुल डिटेल्स कोई भी बताएगा नहीं। जो इसको बेचता है उसको भी इसके बारे में फुल डिटेल्स पता नहीं होता है। देखिए इस टाइप के Lights हमने आज तक बहुत सारी जगहों पर यूज़ किए हैं, जैसे अपने बाइक का डेकोरेशन करने के लिए और बोलेरो पिकअप का डेकोरेशन करने के लिए भी हमने इस टाइप के Lights को आज तक बहुत बार यूज़ किया है और पिछले 2-3 सालों से हम इनको रेगुलरली यूज़ करते आए हैं। तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कौन सा लाइट आपके लिए बेस्ट रहेगा, कौन सा लाइट आप किस जगह पर यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ हम इसका पावर कंजप्शन के बारे में भी बात करेंगे, ये एक लाइट ये कितने पावर का होता है, कितना पावर ये खाता है। तो सभी डिटेल्स आपको इस वीडियो के अंदर मिलने वाला है। प्रैक्टिकली आपको हम सब कुछ करके दिखाएंगे। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो हेलो गाइस, मेरा नाम है पवन और आप देख रहे हो आप लोगों का favourite YouTube channel engineer Pawan. So चलिए गाइस शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो चला मैं वीडियो शुरू करूँ, ठीक है।
दोस्तों इस वीडियो के पहले हमने बहुत सारे वीडियोस में इस टाइप के Lights को यूज़ किया है। तो गाइस ये जो Lights है ये 12 वोल्ट से चलने वाले Lights है, जिसमें आपको बहुत सारे कलर मिल जाएंगे। ये सभी कलर अपने शॉप पर अवेलेबल है। ये सभी कलर आपको अपने शॉप पर मिल जाएंगे। एक लाइट आपको 20 रुपीज़ पर पीस इस हिसाब से मिलने वाला है। तो अगर आपको चाहिए तो ये आप हमसे ले सकते हो। आज की इस वीडियो में हम आपको इन सभी Lights के बारे में बताने वाले हैं, बहुत सारी काम की इन्फॉर्मेशन, क्योंकि गाइस इस टाइप के Lights हम बहुत सारी जगहों पर आजकल यूज़ करते हैं। बहुत सारे लोग आजकल ऐसे Lights यूज़ कर रहे हैं अपने किसी भी गाड़ी को डेकोरेट करने के लिए, उसको कलरफुल बनाने के लिए। हमने भी ऐसे Lights बहुत सारी वीडियोस में यूज़ किए हैं, जैसे अपनी बाइक का डेकोरेशन के लिए हमने ऐसे Lights यूज़ किए हैं और बोलेरो पिकअप के डेकोरेशन के लिए भी हमने बहुत सारी जगहों पर इस टाइप के Lights को यूज़ किया है। तो इसका अभी तक मुझे बहुत सारा एक्सपीरियंस अभी तक आ चुका है, तो आपको मैं वही एक्सपीरियंस में आप लोगों के साथ में शेयर करने वाला हूँ। इसलिए आप वीडियो को आज कंप्लीट देखिएगा और यार चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं नया वीडियो लेकर के आऊँगा तो आप लोगों को उसका वीडियो तुरंत मिल जाएगा। ओके, और यार वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि आपका भाई जो है आप लोगों के लिए बहुत ही मेहनत से वीडियो बनाता है और आपका एक लाइक he हमें बहुत ही सपोर्ट करता है। आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए हमें बहुत ही हेल्पफुल रहता है आपका एक लाइक। ओके, और गाइस इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसका वाटेज भी मैं निकाल के दिखाऊंगा कि अपना जो एक लाइट होता है, एक लाइट आपका कितना पावर यहाँ पर कंज्यूम करता है, आपकी गाड़ी का बैटरी का कितना पावर ये लेता है। एक लाइट का जो पावर कंजप्शन है ये भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूँ। बहुत ही सिंपल तरीके से आप किसी भी लाइट का पावर आप निकाल सकते हो। इसमें और भी बहुत सारे टाइप्स आते हैं, तो मेरे पास जो टाइप्स अभी अवेलेबल हैं तो वही मैं आप लोगों को अभी दिखाऊंगा। लेकिन आपको नॉलेज इस वीडियो में काफ़ी अच्छा मिल जाने वाला है इन Lights के बारे में। इस लाइट को खरीदने के बाद आपको जो है कभी भी पछताने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, क्योंकि इस वीडियो में कुछ आपको इन्फॉर्मेशन ही वैसे मैं देने वाला हूँ। ठीक है, देखिए इसमें अभी यहाँ पर देखिए ये दो Lights मैं यहाँ पर निकाल लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पर जितने Lights है ये सभी अपने शॉप पर अवेलेबल हैं। ओके, तो आप जो है बाय कर सकते हो। व्हाट्सअप नंबर मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ऑर्डर कर सकते हो। ठीक है, ये लेंस वाले जो लाइट है गाइस, अगर आपको सामने की तरफ अगर कोई लाइट अगर लगाना है तो आपको गाइस यहाँ पर ऐसे लेंस वाली लाइट आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। देखिए ये जो है ये कॉइन शेप में होता है, इसको कॉइन टाइप कहा जाता है या फिर coin type 12 volt LED module इसको बोलते हैं। आप अगर 12 volt LED module tyre shape या कॉइन शेप अगर ऐसा फ्लिपकार्ट या अमेज़न पर लिखते हो, सर्च करते हो, तो वहाँ पर भी आपको ये मिल जाएगा। ठीक है, बहुत सारे लोगों को ये Lights ऑनलाइन मिलते नहीं हैं क्योंकि उन लोगों को इसका नाम पता नहीं होता है, इसीलिए वो बाय वहाँ पर कर नहीं पाते हैं। आप चाहो अमेज़न फ्लिपकार्ट से ले सकते हो या फिर आप हमसे भी ये ऑर्डर करवा के ले सकते हो। ठीक है, आपको ऑनलाइन थोड़े से महंगे पड़ेंगे, हमारे पास ये 20 रुपीज़ पर पीस आपको मिलेगा। ऑनलाइन में ये आपको लगभग 30 या फिर 40 या फिर 25 रुपीज़ में आपको ये एक पीस वहाँ पर मिलेगा। तो गाइस ये होता है यहाँ पर कॉइन शेप में, इसको टाइल शेप भी कहा जाता है। तो ये जो है गाइस, अगर आप इसको अगर व्हीकल में कहीं पर लगाते हो जो कि सामने की तरफ से अगर LED दिखता है तो उस जगह पर ये LED दिखने में काफ़ी अच्छा लगने वाला है। इसका लाइट इंटेंसिटी बहुत ही बढ़िया दिखेगा, दिखने में ये एक नंबर दिखेगा। और बहुत दूर से गाइस इसका जो विजिबिलिटी है वो काफ़ी अच्छा दिखता है। बहुत दूर से अगर गाड़ी में लगा है तो बहुत दूर से ये काफ़ी अच्छा दिखता है, क्योंकि हमने खुद बोलेरो पिकअप में इसको यूज़ किया है और काफ़ी दूर से हमने अपनी ही गाड़ी को देखा है, तो बहुत दूर से गाड़ी जो है हमें समझ में आ जाती है कि ये अपनी गाड़ी आ रही है। अपनी गाड़ी को जो है इस टाइप के Lights लगे हैं तो हम उसको दूर से आसानी से पहचान लेते हैं। ये लाइट जो है दिखने में दूर से काफ़ी अच्छे लगते हैं। ओके, और इनका जो ब्राइटनेस है गाइस, इनका ब्राइटनेस कभी भी ऐसा फैल के पड़ता नहीं है। अगर एक लाइट अगर आप ऐसा अगर लगाते हैं, अगर इसका एक लाइट अगर आप चलाते हैं तो गाइस यहाँ से इसका ये जो लेंस है इसकी वजह से आपको एक पैटर्न आपको दिखाई देता है जो मैंने आपको बाकी अपने वीडियोस में दिखाए हैं। चलिए इस वीडियो में मैं आपको दिखा दूंगा, जब हम इसका पावर हम निकालेंगे तब मैं आपको इसका जो पैटर्न नज़र आता है वो भी पैटर्न भी मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो इसका जो है इसे एक लाइनिंग आपको देखने को मिलेगा, वो मैं अभी आपको आगे दिखा दूंगा, ठीक है। अभी इस लाइट को आप किस जगह पर लगा सकते हो और किस जगह पर इसका परफॉर्मेंस अच्छा रहेगा। देखिए जैसे मैंने अभी आपको कहा कि ये दिखने में दूर से बहुत ही अच्छा दिखता है, तो सपोज जिस जगह पर ये लगाया है और देखने वाले की नज़र अगर डायरेक्ट इस पर पड़ती है तो उस जगह पर अगर आप इस पर लगाते हो तो ये दिखने में काफ़ी अच्छा लगेगा। और इसका जो स्पेस है वो भी काफ़ी छोटा है। इसे आपको माउंटिंग करने के लिए यहाँ पर दो स्क्रू भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। बोलेरो पिकअप में जो हमने साइड में जो Decoration lights लगाए थे तो उसमें हमने जो आइडिया यूज़ किया था पीवीसी पाइप का एक हमने कवर बनाया था, तो उस टाइप से भी आप इनको लगा सकते हो। तो गाइस ये जो है दिखने में काफ़ी अच्छा है, आप इसको टू व्हीलर फोर व्हीलर किसी भी गाड़ी के अंदर लगा सकते हो। जहाँ पर देखने वाले की नज़र डायरेक्ट पड़ती है तो उस जगह पर आप इसको लगा सकते हो। ये दिखने में काफ़ी बढ़िया आपको दिखेगा। ओके, इसका साइज़ भी देखिए इस प्रकार से आपको ये मिल जाएगा। 20 रुपीज़ पर पीस ये आपको अपने शॉप पर भी ये मिल जाएगा। ओके, अब दोस्तों ये जो लाइट है इसको या तो कैप्सूल बोलते हैं या फिर ट्यूब वाला आप इसको लाइट बोल सकते हो। तो ये भी 12 वोल्ट से चलने वाले ये सभी लाइटें हैं। तो ये जो लाइट है ये दिखने में काफ़ी बढ़िया है, ये भी मेरा फेवरेट है और ये लेंस वाला भी मेरा बहुत ही फेवरेट है क्योंकि हम इसको बहुत दिनों से यूज़ कर रहे हैं। ओके, तो गाइस इसका जो ब्राइटनेस है, इसका ब्राइटनेस आपको इसके मुकाबले ज़्यादा मिलेगा। ओके, क्योंकि इसमें यहाँ पर टोटल I think 6 LEDs है इसके अंदर, और इसके अंदर आपको खाली 3 ही LED देखने को मिलेंगे, लेकिन ये लेंस की वजह से काफ़ी अच्छा दिखता है। और ये जो है आपको यहाँ पर ऊपर एक सिंपली एक कांच मिलेगा इसे प्रोटेक्शन करने के लिए। ओके, और इसका जो साइज़ है गाइस देखिए साइज़ में आपको ये थोड़ा सा इसका साइज़ थोड़ा सा लेंथ ज़्यादा आपको मिलेगा। ओके, लंबाई थोड़ा सा ज़्यादा है, बाकी स्लिम वगैरह ये दोनों सेम ही आपको दिखेंगे। खाली इसका जो ये जो कॉइन है इसका टायर शेप ये थोड़ा सा ऊपर थोड़ा सा बाहर की साइड में आपको दिखेगा। और इसका देखिए आप इसको इजीली इस प्रकार से किसी भी स्लिम जगह पे लगा सकते हो। अब दोस्तों इसका जो फोकस है, इसका फोकस मैंने आपको बताया था, इसका फोकस आपको एक पैटर्न आपको देखने को मिलेगा। अभी इसमें वैसा केस नहीं है, इसका जो ब्राइटनेस है इससे थोड़ा ज़्यादा है और इसका आपको कोई पैटर्न देखने को नहीं मिलेगा। इसका फोकस एकदम फैल के पड़ता है।
अभी सपोज आपको मैं एग्जांपल एक देता हूँ। सपोज कि आपको अपनी बाइक है, बाइक का जो व्हील है, व्हील के पास में अगर आपको इसको इसे व्हील के नीचे जो लाइट है वो गिरना चाहिए, तो व्हील के ऊपर लाइट दिखना चाहिए। तो उस टाइप से सपोज आपको अगर आपको लाइट लगाना है तो आपको ऐसा वाला लाइट लगाना है। यानी अगर ये फोकस अगर आपको किसी जगह पर अगर दिखाना है तो उसके लिए ये लाइट बहुत ही अच्छा रहेगा इसके मुकाबले। ओके, ये आपको उस जगह पर कभी भी नहीं लगाना है, उस जगह पर ये सब वाला काफ़ी अच्छे से वर्किंग करने वाला है, क्योंकि इसका फोकस काफ़ी अच्छे से ऐसा फैल के पड़ता है, तो ये उस जगह पर काफ़ी अच्छे से वर्किंग करेगा। ओके, अभी इसका दोनों का जो पावर कंजप्शन है, पावर कंजप्शन भी मैं आपको आगे दिखा दूंगा। देखिए इस लाइट को अगर आप किसी भी ऐसे फ्रंट साइड में अगर लगाते हो, सपोज कि आप गाड़ी पे किसी जगह पे अगर आप इसको लगाते हो जहाँ पर देखने वाले की नज़र अगर डायरेक्ट पड़ती है, तो उस जगह पे भी आप इसको लगा सकते हो। ये दिखने में काफ़ी अच्छा दिखेगा और ये जैसा आपको नाइट में इसका इंटेंसिटी दिखता है वैसे ही डे टाइम में भी ये काफ़ी पावरफुल आपको ये दिखाई देगा और ये भी काफ़ी पावरफुल दिखता है। तो ये जो है गाइस, हमने इस टाइप के Lights काफ़ी जगह पर यूज़ किए हैं। जैसे हमने अभी पीछे एक वीडियो अपलोड किया था जो हमने नॉर्मल जो टेल लैम्प रहता है बोलेरो पिकअप का, तो उसको हमने मॉडिफाइड किया था, तो उसमें हमने सभी इसी टाइप के Lights यूज़ किए थे और एक दो जगह पर हमने इस टाइप के लेंस वाले Lights यूज़ किए थे। तो काफ़ी अच्छे से आप इनको यूज़ कर सकते हो, आप किसी भी गाड़ी में इनको यूज़ कर सकते हो। ओके, लेकिन ये जो है थोड़ा सा बहुत दूर से अगर आप इसको देखोगे तो इसका जो लाइट इंटेंसिटी है वो थोड़ा सा कम दिखेगा इसके मुकाबले। ओके, वैसे ये 10, 15, 20 मीटर से ये काफ़ी अच्छा आपको पावरफुल दिखाई देगा, लेकिन इससे थोड़ा सा कम ही दिखाई देगा। ये जो लेंस वाला जो लाइट है गाइस, ये दूर से काफ़ी अच्छा दिखता है, जैसे ये नज़दीक से दिखता है वैसे ही ये दूर से भी काफ़ी पावरफुल आपको ये दिखाई देगा। ओके, क्योंकि हमने बोलेरो पिकअप में लगा रखे हैं तो हमें बहुत दिनों से उसका एक्सपीरियंस हो चुका है, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट हमें इसका भी मिल रहा है। वैसे दोनों लाइट में कुछ भी कमी आपको देखने को नहीं मिलेगी, दोनों का ब्राइटनेस काफ़ी अच्छा है, ठीक है। लेकिन मैंने जो मुझे पर्सनल एक्सपीरियंस इन दोनों का है तो वही मैंने आप लोगों के सामने इसको बताया है। देखिए अभी गाइस ये जो टाइप है ये भी बहुत सारे लोग इस टाइप के Lights लगाते हैं। तो ये जो है गाइस इसमें आपको इसका जो साइज़ है थोड़ा सा बड़ा देखने को मिलेगा और इसमें एक इस टाइप का भी आता है, ऐसा डायरेक्टली वो बड़ा लाइट होता है जिसमें आपको I think 12 LEDs यानी 12 LEDs आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके अंदर यहाँ पर एक लाइट में 6 LEDs है, यानी 6 LED आपको एक लाइट के अंदर मिलते हैं। तो ये जो है गाइस इससे थोड़ा सा दिखने में बड़ा है। इस लाइट का जो लाइट इंटेंसिटी है इससे आपको इसका लाइट इंटेंसिटी थोड़ा बहुत कम दिख सकता है।
इन दोनों लाइट के मुकाबले आपको इसका ब्राइटनेस थोड़ा सा कम ही मिलेगा, इसीलिए मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ये लाइट गाड़ी में यूज़ कीजिए, ठीक है। अगर आपको बड़ी लाइट चाहिए तो आप वैसे तो लगा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन इनसे अच्छा ये लाइट नहीं है। वैसे तो अच्छा है लेकिन इनसे अच्छा आप इसको नहीं बोल सकते। ओके, बाकी जो भी आपका ओपिनियन है आप हमें कमेंट्स करके बता सकते हो आपको कौन सा लाइट अच्छा लगता है। अभी गाइस ये जो लाइट है देखिए, ये वाला इस टाइप का लाइट जो रहता है गाइस, ये भी आपको इजीली मिल जाता है किसी भी शॉप के ऊपर, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप के ऊपर, और ऑनलाइन भी ये आपको बहुत सारी जगहों पर मिल जाएगा। लेकिन गाइस आपको एक बात हमेशा याद रखना है, इस लाइट को आपको कभी भी बाय नहीं करना है। ये एक नंबर की घटिया लाइट है, क्योंकि गाइस इसका ब्राइटनेस बहुत अच्छा है, लेकिन अगर इसका ऊपर का कोटिंग अगर निकल गया तो गाइस लाइट 100% आपका बंद हो जाएगा। देखिए अभी ये मेरे पास है नहीं एग्जाम्पल, लेकिन देखिए मैं थोड़ा सा आपको इसका कोटिंग थोड़ा निकाल के दिखाता हूँ। देखिए इस टाइप से इसका कोटिंग अगर इसका निकल गया तो ये लाइट जो है बिल्कुल भी वर्क नहीं करेगा, ये बिल्कुल भी नहीं चलता है। ओके, दुकानदार हमें बेवकूफ़ बनाते हैं कि भाई ये लाइट काफ़ी अच्छा है, लेकिन गाइस हमने अपने बोलेरो पिकअप में ऐसे ही Lights पहले यूज़ किए थे, लेकिन एक जगह पर जब गाड़ी को हमने पार्क किया तो वहाँ पर हम खेत में गए थे, तो वहाँ पर गाड़ी को हमने पार्क कर दिया, तो एक बच्चे ने सारे Lights का ये जो ऊपर का कोटिंग है तो सभी Lights का कोटिंग उस बच्चे ने निकाल दिया, तो सभी Lights एक साथ बंद हो गए। तब से मैंने इस टाइप के Lights मैंने कभी भी कहीं भी जगह पर यूज़ नहीं किए। ओके, तो इसको आप बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिए। अगर आप इसको किसी सेफ जगह पर अगर यूज़ करते हो तब तक तो बात ठीक है। जैसे आप सपोज अभी बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बाइक का जो इंडिकेटर रहता है तो इंडिकेटर में उसको लगाते हैं LED indicator बनाने के लिए, तो उस जगह पर आप इसको लगा सकते हो, ब्राइटनेस काफ़ी अच्छा मिलेगा, रिजल्ट काफ़ी अच्छा आपको इसका मिल जाएगा। ओके, लेकिन जिस जगह पर देखने वाले की नज़र डायरेक्टली पड़ती है तो उस जगह पर आप इसको बिल्कुल भी मत लगाइएगा, क्योंकि ये जो है 100% खराब ही हो जाएगा। ओके, तो गाइस इसके मुकाबले आप इस टाइप की Lights यूज़ कीजिए, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको यहाँ पर मिलेगा, लेकिन इसको आपको यूज़ नहीं करना है। ओके, तो अभी गाइस देखिए इसमें मैं आपको एक और टाइप दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए ये जो लाइट है ये थोड़ा सा इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा है। अभी एक जो नया आया है इसका साइज़ थोड़ा सा आपको यहाँ पर कम देखने को मिलेगा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, दोनों का लंबाई यहाँ पर सेम है, लेकिन चौड़ाई में आपको थोड़ा सा फ़र्क देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। देखिए ओके, तो इतना फ़र्क आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये जो है छोटा है लेकिन ये भी दिखने में काफ़ी बढ़िया है। दोनों का लेंस यहाँ पर I think same है, लेकिन थोड़ा सा ये जगह थोड़ा सा कम लेगा और इसी माउंटिंग करने के लिए होल भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, इसको भी अच्छे हैं। तो आप ये भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको छोटे वाले मिलते हैं तो छोटे वाले आप ज़रूर बाय कीजिए, काफ़ी अच्छे हैं। ये मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, ये जो है मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था बहुत दिनों पहले जब हमारी शॉप शुरू नहीं हुई थी तब। ओके, तो गाइस इस प्रकार से ये LEDs हैं। अभी देखिए इसमें जो कलर है गाइस, कलर आपको इसमें बहुत सारे मिल जाएंगे। यहाँ पर अपने पास भी बहुत सारे कलर अवेलेबल हैं। और ये जो है गाइस एक RGB है, तो ये RGB भी इसमें आपको मिल जाता है। इसके अंदर आपको RGB मिल जाता है। और ये जो कॉइन वाला है गाइस, जो कॉइन वाला रहता है इसके अंदर भी आपको RGB मिल जाएगा, इसके अंदर भी RGB आता है। हम बहुत जल्दी अवेलेबल करने की कोशिश करेंगे अपने शॉप पर, ठीक है। जैसे ही अवेलेबल हो जाएगा तो हम एक शॉर्ट वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर देंगे, ठीक है। दोस्तों अभी हम इनका पावर कंजप्शन के बारे में बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसके ऊपर 2.4 वाट लिखा है। अभी ऐसा लाइट मेरे पास अभी कोई चेक करने के लिए ही नहीं, तो इसका मैं आपको इसका जो प्रैक्टिकली जो पावर कंजप्शन है ये मैं अभी आपको दिखा नहीं पाऊँगा। मैं अभी इन बाकी का आपको दिखा देता हूँ। अभी गाइस यहाँ पर जो इसके कलर रहते हैं, अभी रेड कलर का थोड़ा बहुत आपको डिफरेंस देखने को मिल सकता है और ब्लू कलर का थोड़ा बहुत आपको डिफरेंस यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो अभी देखिए इसके ऊपर यहाँ पर पावर लिखा हुआ है, तो इसके ऊपर यहाँ पर 1.5 वाट का पावर लिखा हुआ है, इसके ऊपर यहाँ पर लिखा है। तो अभी हम रियल में इसका पावर यहाँ पर चेक करेंगे, ठीक है। तो ये किस प्रकार से आपको करना है, देखिए पावर को निकालने के लिए आपको पावर का जो फॉर्मूला होता है उसको फॉलो करना पड़ेगा। P is equal to V into I is equal to आपका पावर वहाँ पर वाट में निकल के आ जाएगा, ठीक है। फॉर्मूला आपको याद रखना है, P is equal to V into I, ठीक है। तो आपको वोल्टेज और जो करंट है एम्पियर में, तो दोनों का आपको मल्टीप्लाई करना है, यानी गुना करना है, तब आपका वहाँ पर जो भी आंसर आएगा वो आपका होगा वाट, ठीक है, पावर। तो ये जो है अपना मल्टीमीटर है, अभी हम इसको यहाँ पर एम्पियर मोड पर सिलेक्ट कर लेते हैं और अभी हम पहले किसी भी एक LED का यहाँ पर एम्पियर हम यहाँ पर निकाल के देखेंगे, ठीक है। तो इस प्रॉब को मैं यहाँ पर लगाता हूँ 10 एम्पियर में, यहाँ पर हमने इसको एम्पियर में सेटिंग कर दिया है। अभी इसमें से किसी भी एक प्रॉब को आपको लगा देना है, यहाँ पर नेगेटिव में लगा सकते हो या फिर पॉजिटिव में लगा सकते हो, ये एम्पियर ज़रूर दिखाएगा। अभी इन दोनों प्रॉब के ज़रिए हम यहाँ पर लाइट को चेक करेंगे। ओके, यहाँ पर इन दोनों को हमने आपस में कनेक्ट कर दिया है। ये नेगेटिव है, हमने मीटर के पॉजिटिव के साथ में लगाया है। अभी ये जो पॉजिटिव है और मीटर का ये नेगेटिव, अभी हम इसको लगाएंगे डायरेक्टली लाइट पर। ओके, तो इसको मैं यहाँ पर लगाता हूँ। तो गाइस देख सकते हो आप इसका ब्राइटनेस, इसका फोकस ऐसे फैल के पड़ता है, देखिए। ओके, तो काफ़ी अच्छे से इसका फोकस यहाँ पर फैल के पड़ रहा है, देखिए। ओके, तो इसका जो ब्राइटनेस है वो काफ़ी अच्छा आपको मिल जाएगा।
जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था उस जगह पर आप इसको लगा सकते हो, काफ़ी अच्छा आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को क्या बताया था, जैसे किसी भी बाइक का जो व्हील है, सपोज व्हील में आपको फोकस गिराना है तो उस जगह पर अगर आप इसको लगाएंगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको उसका मिलेगा इसके मुकाबले, जो लेंस वाला है उसके मुकाबले। ओके, देखिए इसका जो करंट है, ये करंट को हम यहाँ पर होल्ड कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इसका जो करंट यहाँ पर आया है, अभी हम इसको यहाँ पर इसका पावर निकालेंगे। देखिए अभी हम इसका पावर कैसे निकालेंगे। देखिए यहाँ पर ये जो करंट आया है इसको अभी हमें वोल्टेज के साथ में मल्टीप्लाई करना है। तो सपोज जब भी हम ये Lights को चलाते हैं बैटरी पर, 12 वोल्ट की बैटरी पर, क्योंकि हमारे व्हीकल्स के अंदर 12 वोल्ट की बैटरी आती है, तो बैटरी का जो वोल्टेज है, नॉमिनल वोल्टेज कितना होता है, सपोज उसका अगर चार्ज, बैटरी अगर फुल चार्ज लेती है तो सपोज हम यहाँ पर क्या करते हैं, एग्जाम्पल के लिए हम सपोज यहाँ पर 12.8 वोल्ट यहाँ पर लेते हैं। ओके, अभी हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे ये जो करंट यहाँ पर आया है इसके साथ में, तो यहाँ पर हम इसको 0.163, ठीक है, तो यहाँ पर इसका पावर आया है 2 वाट। ओके, तो इस प्रकार से आप इसका यहाँ पर पावर निकाल सकते हो। तो इसका यहाँ पर 2 वाट इसका पावर कंजप्शन यहाँ पर आया है। ओके, अभी इसके मुकाबले इसका यहाँ पर ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर अगर आप ठीक से देखेंगे तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इसके अंदर आपको टोटल यहाँ पर 6 LEDs के पॉइंट यहाँ पर मिल जाएंगे, लेकिन इसके अंदर आपको टोटल 9 यहाँ पर पॉइंट्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पर छोटे छोटे डॉट होते हैं, ये सभी LEDs होते हैं। तो यहाँ पर 9 यानी 9 डॉट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे और इसके अंदर आपको 6 डॉट यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इस लाइट का पावर कंजप्शन इसके मुकाबले थोड़ा सा कम होगा इसका, ओके, और इसका जो है थोड़ा सा ज़्यादा होगा। अभी मेरे पास चेक कराने के लिए है नहीं, लेकिन अगर मिल जाएगा तो मैं बाद में किसी शॉर्ट वीडियो में आपको दिखा दूंगा। अभी गाइस हम यहाँ पर ये जो कॉइन वाला जो होता है इसका भी हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं। इसके अंदर यहाँ पर 3 LEDs होते हैं SMD, जिनको हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम इसको यहाँ पर चला के देख लेते हैं। देखिए ये पॉजिटिव को मैंने यहाँ पर लगाया, अभी नेगेटिव को मैं यहाँ पर लगाता हूँ। पहले हम इसको यहाँ पर अनहोल्ड कर देते हैं। देखिए तो गाइस यहाँ पर देखिए इसका पावर कंजप्शन यहाँ पर बहुत ही कम यहाँ पर ये दिखा रहा है। देखिए गाइस यहाँ पर इसका थोड़ा सा पैटर्न आपको देखने को मिलेगा, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया था। देखिए ये जो थोड़ा सा पैटर्न आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मैं लाइट को ऑफ करता हूँ।
तो गाइस देखिए इस प्रकार से आपको एक ऐसा एक लाइनिंग देखने को मिलेगा। तो गाइस ये जिस भी जगह पर लगा होगा तो ये काफ़ी अच्छे से इसका एक लाइनिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ओके, तो ये जो है काफ़ी अच्छा होता है और ये लेंस की वजह से गाइस बहुत ही दूर से ये पावरफुल दिखाई देगा, बिल्कुल टॉर्च लाइट की तरह। देखिए ओके, इसीलिए ये लाइट मेरी फेवरेट है। तो इस प्रकार से जिस जगह पर डायरेक्टली नज़र अगर पड़ती है, देखने वाले की नज़र डायरेक्टली इस लाइट पर अगर पड़ती है तो उस जगह पर ये लाइट जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर जाता है, काफ़ी अच्छा ये लाइट आपको दिखेगा। ओके, तो इसका पैटर्न मैंने आप लोगों को दिखा दिया है। अब इसका पावर कंजप्शन भी देख लेते हैं कितना यहाँ पर आता है। तो इस रीडिंग को मैं यहाँ पर होल्ड कर लेता हूँ। ओके, और अभी हम इसका यहाँ पर पावर कंजप्शन निकालेंगे। देखिए इसका क्या आया था यहाँ पर 2 वाट। ओके, अभी हम इसका निकालते हैं यहाँ पर। देखिए कितना है अपना वोल्टेज, 12 बैटरी का वोल्टेज 12.8 वोल्ट है। अभी हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर जो करंट आया है उसके साथ में। तो यहाँ पर 0 पॉइंट इसको लेता हूँ मैं 072। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर पूरा 1 वाट भी यहाँ पर नहीं आया है। इससे आप सोचिए गाइस कि इसका पावर कंजप्शन कितना कम है और ये दिखने में कितना अच्छा दिख रहा है। ओके, तो गाइस I hope कि आप लोगों को अभी समझ गया होगा कि कौन सा लाइट आपके लिए अच्छा रहेगा, कौन सा लाइट आपको किस जगह पर लगाना है। ठीक है, तो गाइस इस प्रकार से आप अपने अकॉर्डिंग इसको लगा सकते हो, जहाँ पर जिसकी ज़रूरत है आप उसी को वहाँ पर लगाइएगा। ओके, तो इसका पावर कंजप्शन बहुत ही कम है और ये कभी भी आपकी गाड़ी का जो बैटरी है ये लो करने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करेगा। हॉलोजन के मुकाबले काफ़ी ये अच्छा रहेगा। इसका ब्राइटनेस तो मैंने आप लोगों को दिखा दिया है कितना पावरफुल ये दिखता है और लेंस की वजह से ये काफ़ी अच्छा दिखता है। ओके, अभी हम आपको किसी और लाइट को भी चेक करके दिखाते हैं। देखिए अभी जो RGB है हम इसका भी यहाँ पर पावर कंजप्शन निकालने की कोशिश करते हैं, ये कितना पावर खाता है यहाँ पर। इसके अंदर भी I think 3 LEDs हो सकते हैं। तो देखिए इसको मैं अभी ऑन करता हूँ, देखते हैं इसका पावर कंजप्शन कितना है। देखिए इसको मैं पहले अनहोल्ड कर देता हूँ। देखिए गाइस इसके अंदर भी आपको टोटल 3 LEDs देखने को मिल जाएंगे। ओके, तो देखिए इसका भी यहाँ पर देखिए इसका पावर कंजप्शन, तो ये भी दिखने में काफ़ी अच्छा है। मैं आपको एक बार लाइट ऑफ करके इसका ब्राइटनेस दिखा देता हूँ। देखिए ये भी दिखने में काफ़ी अच्छा है, ये ट्यूब शेप में है। ओके, कैप्सूल जिसको हम बोलते हैं, RGB capsule भी इसको बोला जाता है। देखिए इसका ब्राइटनेस, ओके फील के ब्राइटनेस इसका बढ़ेगा। ओके, लेकिन ये जो सिंगल कलर का जो लाइट रहता है, देखिए इसके मुकाबले इसका फोकस थोड़ा सा आपको कम ही देखने को मिलेगा, लेकिन ये जो है RGB ही दिखेगा काफ़ी अच्छा। ओके, थोड़ा सा लेकिन लाइट इंटेंसिटी थोड़ा सा आपको यहाँ पर कम मिलेगा।
तो गाइस इसका पावर कंजप्शन आप यहाँ पर देख सकते हो, इसको मैं यहाँ पर होल्ड कर लेता हूँ, ठीक है। अभी हम इसका भी यहाँ पर पावर कंजप्शन निकाल लेते हैं। देखिए 12.8 मल्टीप्लाई बाय अपना जो करंट यहाँ पर आया है उसको मैं लेता हूँ यहाँ पर 0.28। तो देखिए गाइस इसका भी पावर कंजप्शन बहुत ही कम है, इसके भी मुकाबले यहाँ पर कम है। ओके, तो ये जो है पूरा जो है ये यानी हाफ वाट का भी नहीं है, हाफ वाट से भी ये काफ़ी कम पावर को ये कंज्यूम करता है। ओके, तो गाइस इस प्रकार से आप यहाँ पर Lights को लगा सकते हो। आप सही जगह पर सही Lights को यूज़ करेंगे तो उसमें आपका पावर कंजप्शन, आपके पैसे भी वहाँ पर बचेंगे और दिखने में भी वो काफ़ी अच्छा लगेगा। इसीलिए सही जगह सही लाइट को आप चुनिए तो उससे आपको बेनिफिट्स ही 100% मिलेगा। ओके, तो ऐसे आप इनको यूज़ कर सकते हो। अभी मैं आपको इसको भी एक बार चला के दिखा देता हूँ। ये Lights भी मेरे पास एक है तो इसको भी मैं यहाँ पर चला के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देखिए इसका ब्राइटनेस कुछ इस प्रकार से यहाँ पर दिखेगा। ओके, इसका ब्राइटनेस मेरे को इतना अच्छा लगता नहीं है, इसके मुकाबले इसका ब्राइटनेस बहुत ही कम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ओके, इसीलिए हम इसी को आपको रिकमेंड करेंगे, इसको रिकमेंड नहीं करेंगे। अगर फिर भी अगर आपको लगाना है तो आप लगा सकते हो। बाकी आपका जो भी ओपिनियन है आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो इसका पावर कंजप्शन आप यहाँ पर देखिए, इसको मैं होल्ड कर लेता हूँ। चलिए अभी हम इसको यहाँ पर कैलकुलेट करके इसका पावर कंजप्शन यहाँ पर हम निकालते हैं। तो देखिए 12.8 इंटू ये जो इसका करंट आया है, अभी हम इसको यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ठीक है। देखिए इसका लगभग हाफ वाट के बराबर है, तो इसका भी पावर कंजप्शन काफ़ी कम है, लेकिन इसका ब्राइटनेस घटिया है। ओके, फिर भी अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको लगा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। वैसे तो आप LEDs कोई भी लगाइएगा, आपको पावर कंजप्शन का ज़्यादातर दिक्कत आएगा नहीं। तो गाइस I hope कि आप लोगों को ये कंप्लीट समझ में आ गया होगा कि आपके लिए कौन सा लाइट बेटर है, कौन सा लाइट आपके लिए सही है। तो ये सब कुछ शायद आप लोगों को समझ में आ गया होगा। प्लीज़ अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर करना। इस वीडियो को आप बाकी लोगों तक ज़रूर पहुंचाइए, क्योंकि किसी को ना किसी को तो ये काम में ज़रूर आएगा ये इन्फॉर्मेशन, ठीक है। तो गाइस चलिए फिलहाल की इस वीडियो में इतना ही। आप अपने बाकी वीडियोस ज़रूर देखिए जिनमें हमने इस सभी Lights को यूज़ किया है। हमने बाइक का डेकोरेशन करने के लिए यूज़ किया है, बोलेरो पिकअप का बहुत सारा डेकोरेशन करने के लिए हमने इस टाइप के Lights को यूज़ किया है। तो आप सभी वीडियोस को ज़रूर देखिए, सीखिए, अपनी सेफ्टी के लिए आप मॉडिफिकेशन कर सकते हो। हमने बहुत सारी मॉडिफिकेशन की वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड कर रखी है, बाइक के लिए, बोलेरो पिकअप के लिए। तो चलिए फिलहाल की इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे हमारे नेक्स्ट किसी और वीडियो में। तब तक के लिए बाबा एंड टेक केयर।